हेलो एंड डेलकेव एवरिबर आप सभी का स्वागत है टार्गेट गुर्कुल के इस अनलाइन लर्निंग प्लेटफॉम पे जैसा कि आप सभी को मालूम है आज है 26 नवंबर 26 नवंबर को हम लोग कौन सटे मनाते हैं तो हम लोग मनाते हैं मिल्क डे नेशनल मिल्क डे क्या मनाते हैं नेशनल मिल्क डे यहाँ पर जैसा कि आप लोगों थमनिल भी देखा होगा हम लोग मनाते हैं नेशनल मिल्क डेक क्यों मनाते हैं और क्या क्या इसकी फ्लग दिया थी इन सबी चीजों के बारे में इस वीडियो में जर्चा करेंगी यह सेशन जो है पूर इस पेशल होने वाला है उससे पहले हम आपको बता दे कि अगर आप किसी भी युनिवर्सिटी स है इस गुल करकर करते हैं हमारे फ्रीप के साथ तो चलिए अब हम मनाते हैं इसमें बात करेंगे तो 26 निवंबर को यह चीज़े आपको पता होनी चाहिए कोई भी एक्जाम हो चाहें आप युप्यसी का इजाम दे रहा हूं चाहें जोटा सा आप इंट्रेंस एक्जाम दे रहे हैं उसमें इस टॉपिक से कोश्चन आते ही आते हैं इसलिए हमने सुचा कि आज इसलिए हम कुछ अच्छा सा ब कि चरी स्टार्ट करते हैं तो नेशनल मिल्क डे हम लोग क्यों मनाते हैं तो नेशनल मिल्क डे इस दिन इस दिन मिल्स यह इनको पाचान रहे होंगे यह हैं डाक्टर वरगीज खुरियार इनका जो है जन्म इसी दिन हुआ था कब हुआ था 26 नमंबर 1921 में हुआ था कब लोग की इनके बड़य मना रहे हैं यह कौन है यह इनकी क्या उपडिया थी आगे आगे आम बात करेंगे वैसे तो आज आपका संधान दिवस मनाय जाता है तो संधान दिवस का वीडियो अभी आपको मिल जाएगा कुछ जहर में उसे भी आप लोग देखिएगा क्योंकि अगर आपको knowledge चाहिए, knowledge चाहिए, क्योंकि knowledge तो सब को चाहिए, आज की दुनिया में, अगर आपको पार knowledge नहीं, आप पहिन काई बहुत पीछी है, तो इसलिए कई भी, कई से भी knowledge मिले, आज उसे क्या करिए, अटे में करिए, वैसे आज इतना अच्छा दिन है, उस पे आप क्या करिए, ये knowledge लिजिए, और संग्जान दिवस पे भी आप knowledge लिजिए, ठीक, अब हम बात करते हैं कि ये कौन है, तो ये डाक्टर वर्गीज कुरियन है, इनके चर्मदीन पर अब मेशनल मिल्कडे माना रहे है, वाड़ मिल्कडे नहीं, मेशनल मिल्कडे की बात हम कर र इनका सबसे बड़ा रहुगदान की सितर में था मिल्क केज है, ठीक, तो इनको हम किस नाम से जानते हैं, मिल्क मैन आफ इंडिया, यानि कि ये इंडिया की क्या थे, मिल्क मैन थे, ठीक, कौन थे डाक्टर वर्गीज कुरियन, ठीक, तो इनके अगर हम जन्मदीन की बात कर करें, तो इनका जन्म का हुआ था? 26 नमंबर को, 26 नमंबर सन 1901 CCV में इनका जन्म हुआ था, वैसे अगर हम बात करें, तो आज आप देखते होंगे कि भारत पाला राएंक कर लेके आ रहा है कि इस चितर में दुख धुत पादन की चितर में, अगर इसका क्रेडिक किसी को दिया जाता है, तो दिया जाता है डाक्टर वर्गीज कुरियन को, यह है आपका मतलब ओवर आल वर्ड में अगर फश रहे किसी की है, तो इंडिया की, यह भी कोश्चन आते हैं, अब अगर हम बात करें, अपने भारत के अंदर अगर हम बात करें, कि मिल्क सब्से ज़्या यानि दूर सच्ची ज़्यादा उत्पादी कहां हो रहा है, तो वो हो रहा है राजस्थान में कहां हो रहा है, राजस्थान में क्या हो रहा है, सच्ची ज़्यादा मिल्क उत्पादल हो रहा है, ठीक, कई के किताबों में आपको यूपी मिल जाएगा, तो आपको बता दो आपके डाक्टर वर्गीज कुरियन थी, इनका जन्म तो आप जानगे कि 26 नमबर 1921 को हुआ था, कहा हुआ था तो ये कोजी कोड, कोजी कोड का अगर आप नाम सुले होंगे, तो आहीं पे इनका क्या हुआ था, जन्म हुआ था, अगर इनकी हम प्लदिया की बात करें, तो ए क् explorãyate Amazon का सब्सक्राइब में नेगरी कलचर के चेतर में वर्ग पराइज है, क्या दिया जता है, वर्ड पूड प्राइज इसी आपको जढ़ रखियेगा, जैसे नोमेल प्रुछकार का जीतना अस्थान है, युगदान है, ठीक उतना अस्तान किका रूड पूड पराइज तो 1989 में हमारे माहान बैग्यानिक डाक्टर वर्गीज कुरियन को क्या गया था वर्ड फूर्ट प्राइज दिया गया था और अगर इनकी हम मृत्यु से बात करें तो इनकी मृत्यु का हुई थी 9 सितंबर 2012 का हुई थी 9 सेप्टंबर 2012 में इनकी क्या हो थी इतनी चीजें इनके बारे में रहा तिलाल बाकी तो और चीज़ें की सिच्चा सब कुछ है लेकिन आगी अगर हम बात दरें तो इनका युगदान और कहा रहा है जे फादर आफ वाइड रिवुलूशन कहे जाते हैं रिवुलूशन का मतलब इसको हम लोग जानते आपरेशन फ्लर्ड की नाम से अग्या समझने यहीं समझ में आ रहा होगा कि जादा सी जादा यानि बार आगए इसकी बार आगए दुग दुब की बार आने का मतलब जादा सी जादा उत्पादन होने ला ठीक रिवुलूशन की बात यहीं होती है कि बड़े स्केल पे जादा सी इसमें था white revolution operation flood में था यह कब इस्टार्ट किया गया तो आपको बता दे 1970 यानी 1970 में इस्टार्ट किया गया था यह program किसके द्वारा इसके द्वारा क्या किया गया यह जो है revolution इस्टार्ट किया गया सबस्य बढ़ा यह डिवलमेंट प्रोग्राम था कौन सा प्रोग्राम यह आपरेशन फ्लड यानी वाइट रिविलूशन था एक यह तीन पेज़ में चलेते हैं तीन पेज़ कौन-कौन क्याव से थे कि पहला पेज जो था वह था 1970 यानि 1970 से लेकर एक नहीं सो स्थी में पाला पेज चला था वह अगर तो इतनी जांकारी हमने आपको दे दिया इसके बारे में वायत रिवुलूस्ण के बारे में तो इतनी अगर आग कोई भी एक्जाम देने जाते हैं या फिर UPSC क्यों ही ना हो या फिर कोई भी सब्जेट आप पड़ रहे हैं तो उसमें क्या है यहां सी कोश्चन बनते हैं तो वीडियो को क्या करिएगा ज्यादा से ज्यादा से शेयर करिएगा और अपनी राय जरूर क कमेंट बॉक्स में लिखियेगा और हाँ इस दुख्द आवसर पे कुछ अलग जरूर करिएगा थैंक यूदे